नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी bank nifty की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड उन्नीस हज़ार चार सौ बारह पे और bank nifty आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड पैंतालीस हज़ार सौ पे। अब यहाँ पे हमें समझना है कि मार्केट किस साइड मूवमेंट कर सकता है, तो उसके लिए सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले ऑप्शन चेन डाटा, और ऑप्शन चेन डाटा में हमें दिख रहा है उन्नीस चार सौ की कॉल पे ऑलमोस्ट दो करोड़ का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, बट उन्नीस चार सौ की पुट पे भी काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट ऐड होता हुआ दिखाई दे रहा है, वन सेवेंटी सेवन का, यानी एक करोड़ सतहत्तर लाख का ओपन इंटरेस्ट है, यानी उन्नीस चार सौ आज के लिए एक मेक और ब्रेक लेवल है। उन्नीस चार सौ के नीचे आप कामकाज करना स्टार्ट किए या फिर उन्नीस तीन सौ पचास के नीचे गए तो फिर आपको यहाँ पे कह सकते हैं कि एक फॉल आता हुआ दिखाई दे सकता है उन्नीस तीन सौ और उन्नीस दो सौ अस्सी तक का। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। साथ ही साथ bank nifty का भी ऑप्शन चेन डाटा देख लेते हैं। तो bank nifty के ऑप्शन चेन डाटा में दिख रहा है कि पैंतालीस हज़ार सौ की जो कॉल है वहाँ पे पचास लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पैंतालीस हज़ार की कॉल पे अड़तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। किसी भी रीज़न से अगर ये इन स्ट्राइक प्राइस पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ना स्टार्ट होता है तो फिर चांसेस बन सकते हैं कि मार्केट नीचे की तरफ जा सकता है, क्योंकि ऊपर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है एक दो दिन से, तो फिर हो सकता है थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। जब तक उन्नीस हज़ार चार सौ के ऊपर निफ्टी ट्रेड कर रहा है तब तक यहाँ पे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को देख लेते हैं। तो बेसिकली ये जो ब्लू एरिया दिख रहा है आपको, इससे कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ये बेसिकली फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा हुआ है। तो इसका जो बेसिकली टारगेट जो नीचे का मैं एक्चुअली देख रहा था, तो टारगेट निफ्टी का जो टारगेट है वो उन्नीस हज़ार दो सौ के आसपास का है, अगर गिरता है तो। अगर नहीं गिरता है तो फिर कोई टारगेट नहीं है, इसी चैनल के अंदर ये कामकाज करता रहेगा। ऊपर रेजिस्टेंस के तौर पे इसके पास उन्नीस हज़ार चार सौ बीस आज का हाई एक रेजिस्टेंस है और उसके बाद चार सौ तीस एक रेजिस्टेंस है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अभी इसने ऑलमोस्ट देखा जाए तो ऑलमोस्ट अभी अपने हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब देखते हैं यहाँ पे ये कितनी देर सस्टेन करता है। मेन इंपॉर्टेंट सेलिंग आएगी आपको उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास या तीन सौ चालीस टूटने के बाद, वरना ये इसी चैनल के अंदर भी हो सकता है आज का दिन टाइम पास में ये निकाल दे। bank nifty पे नज़र रखिएगा, अगर bank nifty क्योंकि वीकनेस स्टार्ट होगी तो सबसे पहले bank nifty से ही स्टार्ट होगी, ध्यान रखना। bank nifty अगर पैंतालीस हज़ार को ब्रेक करता है तो फिर निफ्टी के सस्टेन होने के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे, ठीक है। निफ्टी का हो गया, bank nifty देख लेते हैं। यहाँ पे bank nifty के लिए देखो पाँच मिनट का चार्ट लगा देता हूँ मैं यहाँ पे। अब देखो ये अभी ट्रेड कर रहा है अराउंड पैंतालीस हज़ार सौ पे, और इसके लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो है आपका पैंतालीस हज़ार। इसके नीचे ये पाँच मिनट की कैंडल क्लोज किया इसने, इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किया, तो नेक्स्ट टारगेट सीधा सीधा फिबोनाची का जो रिट्रेसमेंट है थर्टी एट पॉइंट टू इसके आसपास का दिखेगा। जो मैं कल एनालिसिस कर रहा था तब मेरे को ये समझ में, मतलब बेसिकली मैं देख रहा था कि डाउन साइड का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट कहाँ पे आएगा वो ये लेवल है, ठीक है। अगर ये पैंतालीस हज़ार को ब्रेक करता है नीचे की तरफ, और अगर नहीं ब्रेक करता है तो फिर ऊपर इसके पास बहुत अच्छी जगह है चलने के लिए, तो देखते हैं किधर की तरफ जाता है। यहाँ पे फिलहाल अभी यहाँ पे कोई प्राइस एक्शन नहीं बना हुआ है जिसकी बेसिस पे आपको मैं एक ट्रेड सजेस्ट कर दूँ। नीचे ब्रेक करेगा तो डेफिनेटली एक बार शॉर्ट करना चाहिए पैंतालीस हज़ार को अगर ये ब्रेक करता है। ऊपर बाइंग के लिए फ़िलहाल तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जो कि है पैंतालीस हज़ार दो सौ पचास। अगर इसके ऊपर बैंक निफ्टी निकलता है, सस्टेन करता है, तो फिर हम बाय करने की कोशिश करेंगे। और निफ्टी के लिए जो रेजिस्टेंस एरिया वो मैंने आपको बता दिया उन्नीस हज़ार चार सौ तीस, चार सौ तीस के ऊपर निकलेगा तो फिर आपको एक मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे सकता है। ठीक है, ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में डाउ फ्यूचर करीब सौ पॉइंट नेगेटिव है, नैस्डैक फ्यूचर करीब इकहत्तर पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। देखते हैं मार्केट किस साइड मूवमेंट करता है और कैसे करता है, इस चीज़ को समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। फिलहाल ऐसा कोई पॉजिटिव प्राइस एक्शन नहीं बना है जिसके बेसिस पे कोई ट्रेड आपको यहाँ पे शेयर कर दी जाए। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।